नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel TargetwithVikash में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं UPSSSC FOREST GAURD EXAM Date को लेकर और आपके PET RESULT को लेकर जो अपडेट आई हुई है उस अपडेट के बारे में बात करेंगे। आप लोग इसी तरीके से चैनल पे बने रहिएगा। जितने भी अभ्यर्थी इस चैनल पे नए हैं एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें, जिससे कि अन्य विद्यार्थियों का जो भी डाउट एग्जाम डेट को लेकर है और PET RESULT को लेकर सारे डाउट क्लियर हो सकें। इसलिए इस एक, एक बार शेयर जरूर कर दें सभी लोग, ठीक है। जितने भी लोग देख रहे हैं एक बार सभी लोग लाइक कर दीजिए। अगर किसी प्रकार का डाउट, डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों, आज हम सबसे पहले एग्जाम डेट के बारे में बात करने से पहले आपके PET RESULT के बारे में जो अपडेट आई हो उस अपडेट को आपके सामने मैं डिस्कस कर लेता हूं। क्या अपडेट आई हो आपको बता देता हूं। फिर आपकी, आप फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम डेट के बारे में बात करेंगे। आप पूरा वीडियो देखिएगा, इसकी बिल्कुल मतलब यहाँ पे आप क्लियर कर देंगे कि आपका फॉरेस्ट का एग्जाम होगा कि नहीं होगा, ये क्लियर हो जाएगा। दिसंबर में जो डेट दी गई थी, क्या दिसंबर में एग्जाम होना है कि नहीं होना, ये पूरा क्लियर हो जाएगा। तो आपको सबसे पहले मैं PET RESULT के बारे में बताएंगे। आज ये न्यूज़ पेपर से दिया गया है, पेपर की कटिंग है ये, मैं दिखा देता हूं। यहाँ पे क्या दिया है इन्होंने, पीईटी रिजल्ट के बारे में नोटिस आई है। तो इस नोटिस में देख सकते लिखा है कि पीईटी रिजल्ट एक दो दिन में, मतलब राज्य सरकार की सेवा के समूह गे-, समूह गा के पदों पर भर्ती के लिए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से आयोजित की गई प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी कि पीईटी का रिजल्ट एक दो दिन में घोषित कर दिया जाएगा। आयोग ने रिजल्ट को अंतिम रूप दे दिया है, जिससे जल्द घोषित करने की तैयारी है। समूह गा के पदों पर भर्ती के लिए द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली के पहले चरण में बीती 24 अगस्त दो हज़ार चौबीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस की पीईटी का आयोजन किया गया था। यानी कि जो आपका पीईटी का पेपर 24 अगस्त को कब हुआ था, 24 अगस्त को जो पेपर आपका हुआ था उसका रिजल्ट आयोग की तरफ से जो नोटिस में न्यूज़पेपर की तरफ से अपडेट मिल रही है, एक से दो दिन में बोला गया है कि ये घोषित कर दिया जाएगा। तो देखते हैं कि इस न्यूज़पेपर की बात कितनी सच निकलती है, क्या रिजल्ट एक से दो दिन में घोषित होगा कि नहीं होगा। अभी तक हम लोग वेट कर रहे थे, आगे भी चलकर वेट ही कर सकते हैं, इसके अलावा हम लोग कुछ नहीं कर सकते। चलिए दोस्तों, पहले सबसे पहले बात करते हैं आप आपके ForestGAURDEXAMDate के बारे में। ForestGAURDEXAMDate को लेकर काफ़ी लोग डाउट थे, ये सर ये दिसंबर में जो, आ, कैलेंडर में दिखाई गई है डेट, क्या दिसंबर में फॉरेस्ट गार्ड का एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा। तो फॉरेस्ट गार्ड की एग्ज़ाम डेट के बारे में बात करने बताते हैं कि आपका जो अभी काफ़ी बच्चों ने धरना प्रदर्शन किया है, ठीक है, उसमें कुछ, आ, उसमें जो है आपके आयोग के चेयरमैन जो बोले हैं कि आपके जो रिजल्ट हैं पंद्रह इधर आपके रिजल्ट सबसे पहले जारी किए जाएंगे, जो आपके पेंडिंग रिजल्ट हैं वो जारी किए जाएंगे। फिर उसके बाद में जो आपकी पुरानी भर्तियां हैं उनके एग्ज़ाम क्लियर किए जाएंगे। फिर उसके बाद में आपका तो यान के मानिक चलिए कि यहाँ पे आपका जो दिसंबर में है, हो सकता है आपका दिसंबर में एग्ज़ाम ये हो जाए। अगर दिसंबर में नहीं हुआ तो जनवरी, यानी कि 15 जनवरी से पहले आपका एग्ज़ाम, यानी कि मान के चलिए 1 से 20 जनवरी के पहले अगर एग्ज़ाम ये होता है फॉरेस्ट गार्ड का तो होगा, वरना ये एग्ज़ाम आपका इस वर्ष नहीं होने वाला है। ठीक है, ये आपका दिसंबर से जनवरी तक जाएगा एग्ज़ाम। ठीक है, अगर जनवरी 20 जनवरी तक नहीं होता एग्ज़ाम है तो आपका समझ लीजिए फिर ये आपका ला नवंबर दिसंबर में ही एग्ज़ाम 2022 नवंबर दिसंबर में ही जाएगा। ठीक है, तो आपको आपको किसी प्रकार का आ, मतलब कि डाउट नहीं रखना है, तो आप अपनी तैयारी में जुटे रहिए, क्योंकि यहाँ पे अभी कोई इस प्रकार की नोटिस नहीं आई। काफ़ी लोग अफवाह हैं कि अब एग्जाम नहीं होगा, काफ़ी बच्चे कमेंट्स भी कर रहे हैं एग्जाम नहीं होगा, लेकिन मैं बता दूं, आप अगर आप इस टाइप तरीका के रखते हैं डाउट, आपने अभी तक तो मेहनत की है और फिर आराम से बैठ जाएंगे, एग्जाम नहीं होगा चलो बैठ गए। ठीक है, अब मान लिया कि आयोग ने अपनी तैयारी में, वो तो आप किससे सारा डिस्कस पर डे तो करता नहीं है जो आप सब कुछ बताते रहेगा आपको। ठीक है, तो आप मान लिया अगर आपका एग्जाम जो दिसंबर में दे रखा डेट अगर करा दिया तो आप क्या हो जाएंगे, फेल हो जाएंगे। ठीक है, अपनी तैयारी में आप जो आप तैयारी मेहनत कर रहे थे वो आपकी बेकार जाएगी। तो इसीलिए आपको जनवरी तक वेट करना है। कितनी जनवरी तक? 20 जनवरी तक आपको वेट करना है। 20 जनवरी तक अगर फॉरेस्ट गार्ड का पेपर होता है, इतने दिन वेट कर लिया आप लोगों ने, तो आपको 20 जनवरी तक वेट करना होगा। अगर 20 जनवरी तक पेपर होता है तब तो ठीक है, अगर नहीं होता है तो उसके बाद आपका फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम सीधे नवंबर दिसंबर में ही जाएगा। ठीक है, तो ये आप बात तय रखिए कि एग्जाम तो होना ही होना है किसी तरीके से, लेकिन ये आ, यहाँ पे चांसेस आपके 99% चांसेस आपके इधर ही हो रहे हैं कि दिसंबर में ही एग्जाम करा दिया जाए। दिसंबर से जनवरी में आपका एग्जाम करा दिया जाएगा। एक परसेंट कहीं ना कहीं किसी प्रॉब्लम की वजह से आ गया, या थोड़ा UPSSSC लापरवाह तो है ही, तो एक परसेंट की वजह से आपका एग्जाम टल सकता है। तो आपको अपनी तैयारी पे फोकस करना है। आपका रिजल्ट एक सौ दिन, पीट का पेट का जो रिजल्ट है आपका एक सौ दिन में जारी हो जाएगा और आपके एग्जाम डेट भी हो सकता है आपका सुनने को मिल जाए पाँच छः दिन में कि कब आपका एग्जाम होगा या नहीं होगा। तो दोस्तों इस तरह के अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।